Hello friends, welcome back to my YouTube channel Vaishnavi free education classes. Friends, जैसा आप सभी लोग देख रहे हैं कि अपनी शाम को सात बजे बिल्कुल से धुआंधार क्लास डेली चलती है, जिसमें हम बिल्कुल से एकदम फ्री में चॉकलेटी क्लास चला रहे हैं, ठीक है। <clears throat> चलिए चलिए ठीक है, सभी लोग जुड़ रहे हैं। तो देखिए, पहले हमने कल जो क्लास पढ़ी थी उसमें हमने उत्तर प्रदेश की कला का पहला पार्ट कंप्लीटली बहुत अच्छे से एक एक पॉइंट क्लियर करते हुए कंप्लीट पढ़ा था, ठीक है। आज उसी का सेकंड पार्ट है जो हमारे टीजीटी पीजीटी में रामबाण साबित होगा, ठीक है। चलिए चलिए सभी लोग जुड़ रहे हैं। हाँ देखिए, शाम को सात बजे डेली क्लास होती है, ठीक है। अभी बीच में हमने ये उत्तर प्रदेश की कला स्टार्ट कर दी है, ठीक है। लेकिन शाम को सात बजे जो अपना सेशन होता है वो प्रैक्टिस सेट वाला होता है सेशन, ठीक है। हाँ शाबाश, सभी लोगों को गुड इवनिंग, गुड इवनिंग। हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल, सभी को गुड इवनिंग, राधे राधे। चलिए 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 स्टार्ट करते हैं अब क्लास को, ठीक है। रेडी हैं सभी लोग? क्लास स्टार्ट करें। चलिए, हाँ चलिए चलिए सभी लोगों को गुड इवनिंग। चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी क्लास को, ठीक है। कल हमने जैन शैली तक पढ़ लिया था, ठीक है। आज हमें आधुनिक कालीन चित्रकला पढ़नी है, ठीक है। चलो देख लेते हैं इसको भी। तो आधुनिक कालीन चित्रकला में जो पहला पॉइंट दिया है, दिया है कि उत्तर प्रदेश में बीसवीं शताब्दी के आरंभ में आधुनिक चित्रकला का विकास हुआ। कौन सी शताब्दी में आधुनिक कला? बीसवीं शताब्दी में, ठीक है। कहाँ पर? उत्तर प्रदेश में, याद रखना है। दूसरा पॉइंट दे रहा है 1911 में लखनऊ में, कहाँ पर? 1911 में लखनऊ में कला एवं शिल्प महाविद्यालय की स्थापना होती है। कब? 1911 में लखनऊ में कला एवं शिल्प महाविद्यालय स्थापित किया जाता है, ठीक है। और इस विद्यालय के जो प्रधानाचार्य थे, सबसे प्रथम प्रधानाचार्य थे, वो थे नेथेनियल हर्ड। कौन थे? नेथेनियल हर्ड थे। टाइम पीरियड इनका पूछा जाए तो 1911 से लेकर 1925 तक का इनका टाइम पीरियड मिलता है। प्रधानाचार्य कौन है? नेथेनियल हर्ड, ठीक है। चलिए, स्थापित कब होता है ये विद्यालय? 1911 में। कहाँ पर? लखनऊ में। और कौन सा विश्व महाविद्यालय है? कला एवं शिल्प महाविद्यालय, ठीक है। यहाँ तक कंफ्यूजन नहीं होगा, एक एक पॉइंट को बहुत क्लियरली बता रहे हैं जहाँ से क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं।
आगे पूछा जाएगा कि कला एवं शिल्प महाविद्यालय में कब पहले भारतीय प्रधानाचार्य की नियुक्ति होती है? कब होती है? वर्ष 1925 में। कहाँ पर? कला एवं शिल्प महाविद्यालय में। और जो प्रथम भारतीय प्रधानाचार्य बनते हैं प्रथम, तो कब बनते हैं? ये है 1925 में बनते हैं। और कौन बनते हैं? तो ये असित कुमार है लिखा है। असित कुमार हलदार बनते हैं 1925 में पहले भारतीय प्रधानाचार्य किसके, कौन से विद्यालय के? कला एवं शिल्प महाविद्यालय के, ठीक है। हम्म, और ये जो असित कुमार हलदार हैं ये किनके शिष्य थे? तो ये रविंद्रनाथ टैगोर, अब सॉरी रविंद्रनाथ टैगोर और किसके? अवनी बाबू के ये शिष्य थे, ठीक है। हम्म, चलिए समझ में तो आ रहा है ना सब पॉइंट। चलिए आगे देखते हैं। इनके द्वारा चित्रकला की जो है वॉस तथा हेम्पा नामक दो शैलियां आरंभ की गई। किसके द्वारा? असित कुमार हलदार के द्वारा, ठीक है। चलिए, जो बाद में लखनऊ शैली के रूप में प्रसिद्ध हुई, कौन? वास और हेम्पा तकनीक, ठीक है। चलिए यहाँ तक समस्या नहीं होगी। आगे बोल रहा है कि वर्ष 1945 में कौन बनते हैं प्रधानाचार्य? तो ये बनते हैं ललित मोहन सेन। कहाँ के? कला एवं शिल्प महाविद्यालय के प्रधानाचार्य बनते हैं, ठीक है। इन्होंने पेस्टल और ऑयल पेस्टल से चित्रण पर बल दिया है। किसने? ललित मोहन सेन ने, ठीक है। इन्होंने चित्रकला की ग्राफिक विद्या, बहुत इंपॉर्टेंट है कि ग्राफिक विधा को जो जन्म दिया है किसने दिया है, तो ये हैं अपने ललित मोहन सेन, ठीक है। यहाँ से सारे क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट बनते हैं, अच्छे से समझिएगा। चलिए फिर देखते हैं क्या बोल रहा है। वर्ष 1950 में नियुक्त प्रधानाचार्य कौन थे 1950 में? सुधीर रंजन खास्तगीर थे, ठीक है। इनको कला एवं शिल्प महाविद्यालय का सूर्य कहा जाता है। किसको कला एवं शिल्प महाविद्यालय का सूर्य कहा जाता है? सुधीर रंजन खास्तगीर को। कब नियुक्त होते हैं ये? अरे कब नियुक्त होते हैं ये? 1950 में, ठीक है। चलिए फिर नेक्स्ट पॉइंट बोल रहा है कि उन्नीस में हरिहर लाल मेढ़ महाविद्यालय के प्रधानाचार्य बनते हैं ये। कौन? सुधीर रंजन खास्तगीर। और इन्होंने वास शैली में चित्र बनाया है मेघदूतम श्रृंखला। मेघदूतम श्रृंखला किसने बनाया है? सुधीर रंजन खास्तगीर ने। किस शैली में बनाया है? वास शैली में। और ये जो है कहाँ के प्रधानाचार्य बनाए गए? हरिहर लाल मेढ़ महाविद्यालय के कब बनाए गए? उन्नीस में। ठीक है, तो यहाँ से जितने पॉइंट होते थे हमने बताए। चलिए एक बार रिवाइज करवा देते हैं फास्ट वे में, ठीक है, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन पूछे ही जाएँगे। पूछा जाएगा उत्तर प्रदेश में बीसवीं शताब्दी के आरंभ में आधुनिक कला का विकास होता है, ठीक है। वर्ष 1911 में सबसे पहले जो स्थापना होती है किसकी होती है? कला एवं शिल्प महाविद्यालय की। प्रधानाचार्य इसके सबसे पहले कौन बनाए जाते हैं? नेथेलियन हर्ड बनाए जाते हैं। टाइम पीरियड क्या है? 1911 से 25 तक का है। फिर क्या बोला हमने? वर्ष 1925 में सबसे पहले अपने भारतीय प्रधानाचार्य बनाए जाते हैं। कौन है ये? असित कुमार हलदार हैं, ठीक है, याद रखना है। और ये जो है किनके शिष्य हैं? रविन्द्रनाथ टैगोर और अवनी बाबू के शिष्य हैं। और इन्होंने वास और हैम्पर नामक दो तकनीक बनाई है, दो शैलियाँ बनाई हैं, जिनको बाद में किसका रूप दे दिया गया? लखनऊ शैली का रूप दे दिया गया। फिर आता है ललित मोहन सेन। तो ये जो है ये 1945 में कला एवं शिल्प महाविद्यालय के प्रधानाचार्य बनते हैं और इन्होंने पेस्टल और ऑयल पेस्टल से चित्रण पर बल दिया है। इन्होंने चित्रकला की ग्राफिक विधा को जन्म दिया, ठीक है, ये हो गया। फिर आता है 1950 में नियुक्त प्रधानाचार्य सुधीर रंजन खास्तगीर को कला एवं शिल्प महाविद्यालय का क्या कहा जाता है? सूर्य कहा जाता है। नेक्स्ट बोला हमने कि उन्नीस में हरिहर लाल मेढ़ महाविद्यालय के प्रधानाचार्य बने और इन्होंने वास शैली में क्या बनाता है, बनाया है? मेघदूतम श्रृंखला, ठीक है। यहाँ तक हमने एक बार अच्छे से पॉइंट वाइज पढ़ा दिया, इसके बाद रिवाइज भी करवा दिया। चलो आगे चलते हैं। अब अब हमें इधर से पढ़ना है उत्तर प्रदेश में संगीत कला। क्या पढ़नी है? उत्तर प्रदेश में संगीत कला। तो पहला पॉइंट है, प्राचीन काल में ही उत्तर प्रदेश महान संगीतज्ञों की जन्मभूमि एवं कर्मभूमि रही है। दूसरा है, भरत मुनि ने नाट्यशास्त्र की रचना की है, बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है, जिसे, ये हटाइए, जिसे संगीत का बाइबल कहते हैं। तो याद रखना है, संगीत का बाइबल किसको कहते हैं? भरत मुनि के नाट्यशास्त्र को, ठीक है। यहाँ तक समस्या नहीं होगी, सारे पॉइंट क्लियरली बता रहे हैं, जहाँ से क्वेश्चन बन रहा है केवल वही बता रहे हैं। और देखिए यहाँ पर टाइम पास वाला कोई टाइम, बिल्कुल भी टाइम पास वाली कोई बात नहीं होती है, केवल पढ़ाई की बात होती है। जिसको सिलेक्शन लेना होगा वो यहाँ रुकेगा, जिसको नहीं लेना है वो आराम से चला जाएगा। चलिए, तो राज्य में संगीत कला के विकास का जो विवरण है किस प्रकार मिलता है थोड़ा सा देख लेते हैं, वैसे पूछा नहीं जाएगा अपने एग्जाम में। इसके बाद आता है अपना सामवेद में किसका वर्णन है, कौन सी कला का वर्णन है, तो इसमें संगीत कला का वर्णन दिखाया गया है, कौन से वेद में? सामवेद में। फिर आता है अगला, यहाँ से कुछ नहीं पढ़ना, आगे चलते हैं।
यहाँ पर भी, यहाँ पर एक पॉइंट आता है, अष्टछाप की स्थापना किसने की थी? तो अष्टछाप की स्थापना की थी किसने? विट्ठलनाथ ने। इसमें कितने कवियों को मिलाकर स्थापना होती है अष्टछाप की? तो इसमें आठ कवियों को मिलाकर बनाया गया क्या? अष्टछाप। किसने की स्थापना? विट्ठलनाथ ने। यहाँ से केवल यही क्वेश्चन पूछा जाता है। और पूछा जाता है कि आठ कवियों में कौन-कौन से कवि मिलकर बने हैं? तो ये हैं नंददास, सूरदास, कुंभनदास, चतुर्भुज दास, परमानंद दास, ये छीती स्वामी है, गोविंद दास और कृष्णदास। ये आठ कवि मिलकर अष्टछाप की स्थापना होती है। आगे पूछा जाता है कि सितार और तबले का आविष्कार किसने किया था? तो इसका जो आविष्कार किया था वो अमीर खुसरो ने किया था। फिर इसके बाद कुछ नहीं पढ़ना है। आगे यहाँ से आते हैं उत्तर प्रदेश के प्रमुख संगीत घराने। क्या आते हैं? संगीत घराने। पहला घराना है आगरा। आगरा में सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट याद रखना है कि मुगल कालीन में संगीत का जो है वो सबसे बड़ा केंद्र था। मुगल काल में संगीत का सबसे बड़ा केंद्र कहाँ था? ये आगरा घराने में था। आगे यहाँ से कुछ नहीं। दूसरा आता है किराना घराना। किराने घराने से सबसे इम्पॉर्टेंट जो बनता है पॉइंट वो ये है कि भीमसेन जोशी जो हैं ये किस घराने से संबंधित हैं? तो ये किराने घराने से संबंधित हैं। आगे नेक्स्ट चलते हैं तो पूछा जाएगा कि यहाँ से कुछ नहीं। नेक्स्ट आता है रामपुर घराना। कौन सा घराना? रामपुर घराना। तो यहाँ पर जो पूछा जाता है कि सुप्रसिद्ध संगीतज्ञ आचार्य बृहस्पति के अनुसार इस घराने के जो संस्थापक हैं वो कौन हैं? नियामत खान हैं, ठीक है। और यहाँ से बहुत पूछा जाता है कि पंडित रविशंकर जो हैं किस घराने से संबंधित हैं? तो ये रामपुर घराने से। और इनका संबंध किससे है? तो ये सितार वादक से इनका संबंध मिलता है। आगे चलते हैं। आगे आता है बनारस घराना, मोस्ट इंपॉर्टेंट। यहाँ से पूछा जाता है बनारस घराने से कि गिरजा देवी का संबंध कहाँ से है? बनारस घराने से। ये किसके लिए फेमस हैं? तो ये ठुमरी गायिका हैं, ठीक है। आगे चलते हैं। आगे आता है सहारनपुर घराना। तो इसमें केवल इतना याद रखिए, संत खलीफा मोहम्मद जमा से इस घराने का आरंभ माना जाता है। आगे आगे है फतेहपुर सीकरी। ये बहुत पूछा जाता है। तो फतेहपुर सीकरी का याद रखना है कि बहाद बादशाह जहांगीर के टाइम पर इसका विकास होता है और इससे संबंधित हैं दूल्हे खां, घसीट खां, जिसमें भी खां लग जाए वो फतेहपुर सीकरी घराने से संबंधित हैं। इसमें देख लीजिए गुलाम रसूल खां, मदार बख्श, सैयद खां, जिसमें खां लग जाए वो फतेहपुर सीकरी घराने से है। आगे फिर आता है लखनऊ घराना, तो सिंपल सा है, कहाँ से? अवध की राजधानी लखनऊ में विकसित हुआ ये। और इसके जो, इसकी जो गायन है, इसके पितामह कौन कहलाते हैं? मुर्शिद अली खां को माना जाता है। बस इतना यहाँ से आगे ये पूछा जाता है कि कोदऊ सिंह, ये कोद लिखा है, ये कोदऊ महाराज हैं। कोदऊ सिंह जो हैं ये किससे संबंधित हैं? तो ये पखावत से संबंधित हैं। किससे? पखावत से। आगे इलाहाबाद घराना, अब आता है इलाहाबाद घराना। तो यहाँ पे जो है बहुत पूछा जाता है कि ये कुछ नहीं, जानकी बाई, जानकी बाई कहाँ से संबंधित है? इलाहाबाद घराने से। इन्हीं का दूसरा नाम है छप्पन छुरी। छप्पन छुरी किसको कहते हैं हम? ये जानकी बाई को कहते हैं। और ये जो केसर बाई है ये भी इलाहाबाद घराने से संबंधित हैं। ठीक है, आगे चलते हैं नेक्स्ट पर। तो अब यहाँ से पढ़ना है हमें उत्तर प्रदेश के प्रमुख लोकगीत। क्या पढ़ना है? उत्तर प्रदेश के लोकगीत। आगे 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 है प्रमुख राज्य के प्रमुख जो लोकगीत हैं, इसका विवरण इस तरह से है। तो पहला पूछा जाता है कि कजरी जो है ये कब गाया जाता है? तो ये वर्षा ऋतु के दौरान गाया जाता है। किस जिले में गाया जाता है? तो ये मिर्ज़ापुर जिले में। ठीक है, इतना याद रखना है। फिर इसके बाद पूछा जाता है कि सोहर, सोहर जो है ये कहाँ का प्रसिद्ध लोकगीत है? तो ये अपने यूपी का है। किस क्षेत्र का? अवध क्षेत्र का है। ठीक है, पूर्वांचल में पड़ता है। फिर है आल्हा, ये अपने बुंदेलखंड क्षेत्र में पड़ता है, गाया जाता है। और ये जो है ये वीर रस के लिए फेमस है। तो आल्हा बुंदेलखंड क्षेत्र वीर रस के लिए, सोहर अवध क्षेत्र पूर्वांचल में है। आगे आगे आता है लावणी, ये कहाँ है? ये रुहेलखंड क्षेत्र में है। पवारा और हरदौल पाठ जो है ये कहाँ है? ये बुंदेलखंड में है। फिर ईसुरी फाग का प्रचलन कहाँ पर है? तो ये बुंदेलखंड में है। फिर रसिया झूला, होली, फाग ब्रज, ब्रज क्षेत्र में है ये सब। ठीक है, रसिया, झूला, होली, फाग ये सब कहाँ है? ब्रज क्षेत्र में है। रागनी और ढोला ये कहाँ पर है? ये पश्चिमी क्षेत्र में है। फिर है पूरन भगत, भर्तहरि, ये मृतिहरि लिखा है, भर्तहरि, निर्गुण, ये सब कहाँ पर है? ये साधुओं द्वारा गाया जाने वाला ये भक्तिपूर्ण गीत है। ठीक है, यहाँ से अब यहाँ से स्टार्ट होते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट उत्तर प्रदेश में प्रमुख सांस्कृतिक संस्थान। कौन से? उत्तर प्रदेश में प्रमुख सांस्कृतिक संस्थान। तो कौन कौन से संस्थान है? पहला है भारत खंडे संगीत संस्थान। क्या है? भारत खंडे संगीत संस्थान है, इसको देख लेते हैं।
तो इसमें क्या है कि पंडित विष्णु नारायण भातखंडे ने संगीत की शिक्षा हेतु लखनऊ में लखनऊ में 15 जुलाई 1926 को Morris college of Hindustani music की नींव रखी थी, ठीक है। और इसका नाम 1960 में भातखंडे हिंदुस्तानी संगीत महाविद्यालय रखा गया था, ठीक है। स्थापना होती है 1926 में, 1960 में भातखंडे हिंदुस्तानी संगीत महाविद्यालय रखा गया नाम। फिर इसके बाद क्या होता है, वर्ष 2000 में इस महाविद्यालय को किस नाम में परिवर्तित कर दिया गया, डीम्ड विश्वविद्यालय का स्तर प्रदान किया गया और इसका नाम परिवार, परिवर्तित करके क्या हो गया, भातखंडे संगीत संस्थान लखनऊ, ठीक है। 2000 में डीम्ड विश्वविद्यालय का स्तर मिल गया इसको। आगे अब आता है उत्तर प्रदेश राज्य ललित कला अकादमी के बारे में, ये देख लेते हैं। उत्तर प्रदेश राज्य ललित कला अकादमी, तो राज्य सरकार के द्वारा लखनऊ में राज्य ललित कला अकादमी की स्थापना कब होती है, 5 फरवरी उन्नीस सौ बासठ में होती है। संस्कृति विभाग के अधीनस्थ पूर्णतः वित्त पोषित स्वायत्तशासी संस्था के रूप में होती है। किसके रूप में? संस्कृति विभाग के अधीनस्थ पूर्णतः वित्त पोषित स्वायत्तशासी संस्था के रूप में। फिर इस अकादमी का जो मुख्य उद्देश्य था वो कलाकारों को प्रोत्साहन देना और कला के क्षेत्र में उच्च शिक्षा प्रदान करना। ये बात हो गई उत्तर प्रदेश राज्य ललित कला अकादमी के बारे में। आगे देखते हैं। अब आता है कला एवं शिल्प महाविद्यालय, इसके बारे में देखते हैं। तो ये हमने ऊपर पहले बता दिया है थोड़ा सा, यहाँ भी देख लेते हैं। इस संस्थान की जो स्थापना है वो 1911 में कहाँ पर, लखनऊ में होती है। यहाँ राज्य के श्रेष्ठ कला एवं शिल्प महाविद्यालयों में से ये एक है और यह कला एवं शिल्प के क्षेत्र में स्नातक, परास्नातक डिग्री और डिप्लोमा कोर्स उपलब्ध कराता है। यहाँ की बात पहले हो चुकी है, आगे देखते हैं। आगे आता है जनजातीय एवं लोक कला सांस्कृतिक संस्थान। तो राज्य के जनजातीय एवं लोक संस्कृति को बढ़ावा देने हेतु लोक कला एवं जनजातीय संस्कृति संस्थान की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ छियानवे में लखनऊ में की गई थी, ठीक है। ये हो गया। आगे देखते हैं। आगे है उत्तर प्रदेश संगीत नाटक अकादमी, ठीक है। उत्तर प्रदेश संगीत नाटक अकादमी की जो स्थापना है वो 19 नवंबर उन्नीस में कहाँ पर, लखनऊ में होती है। फिर दूसरा पॉइंट है, यह जो अकादमी है संगीत, नृत्य, नाटक, लोक संगीत, लोक नाट्य की परंपराओं के प्रचार प्रसार एवं प्रशिक्षण का महत्वपूर्ण कार्य करती है, ठीक है। फिर दूसरा पॉइंट दे रहा है रविंद्रालय, इसको देख लेते हैं क्या है।
रविंद्रालय जो है इसकी स्थापना 1961 में लखनऊ के चारबाग में होती है, ठीक है। ये जो है ये रंगमंच की दृष्टि से शहर का प्रमुख ऑडिटोरियम माना जाता है। आगे चलते हैं, अब आता है भारतेंदु नाट्य अकादमी, ये देखते हैं। इसकी स्थापना जो है अगस्त 1975 में लखनऊ में होती है और इसके द्वारा द्विवार्षिक डिप्लोमा पाठ्यक्रम के अंतर्गत छात्रों को नाट्य कला के विभिन्न पक्षों में गहन व्यावसायिक प्रशिक्षण प्रदान किया जाता है, ठीक है। एक एक पॉइंट क्लियर है, बहुत अच्छे से सारे पॉइंट से क्वेश्चन बन रहे हैं, अच्छे से समझिए। फिर वर्ष 1988 में अकादमी ने रंगमंडल की स्थापना की थी। किसकी? रंगमंडल की स्थापना। आगे आगे आता है राष्ट्रीय कथक संस्थान। तो इसकी स्थापना संस्कृति विभाग के अंतर्गत स्वायत्तशासी संस्थान के रूप में उन्नीस सौ नवासी में लखनऊ में होती है, ठीक है। इसका जो उद्देश्य है, इसका मुख्य उद्देश्य है राष्ट्रीय स्तर पर कथक के विविध घरानों की परंपराओं पर अभिलेखीकरण, युवा प्रतिभाओं को प्रोत्साहन, वरिष्ठ कलाकारों की संरक्षण एवं कथक नृत्य का संवर्धन, ठीक है। यहाँ तक समझ में आ गया। आगे अब यहाँ से पढ़ना है हमें उत्तर प्रदेश में नृत्य कला के बारे में। ये सब क्वेश्चन बनते हैं एग्जाम में, ठीक है, बहुत अच्छे से समझना है। उत्तर प्रदेश राज्य में दो प्रकार की नृत्य कला है, शास्त्रीय और लोक नृत्य कला, ठीक है, जिनका विवरण इस प्रकार है। तो शास्त्रीय नृत्य कला में कथक, आगे देखते हैं, कथक देखते हैं पहले। तो कथक के बारे में देख लीजिए। राज्य का एकमात्र शास्त्रीय नृत्य कला जो है क्या है? कथक है, जो अपने उत्तर प्रदेश की देन है, ठीक है। राज्य में नृत्य की जो शुरुआत है वो मंदिर के फराजियों द्वारा कथा वाचन के समय हाव भाव के प्रदर्शन से मानी जाती है। अवध के अंतिम नवाब वाजिद अली शाह के दरबार में इसका विकास होता है। इस नृत्य को मुस्लिम शासकों का संरक्षण प्राप्त हुआ। ठाकुर प्रसाद को कथक उन्नायक का समर्थक माना जाता है, याद रखना है। कथक में ठुमरी गायन का प्रवेश महाराज बिंदादीन ने कराया था, ठीक है, एक एक पॉइंट इंपॉर्टेंट है। आगे फिर है कालका महाराज के फत्र लच्छू महाराज, अच्छन महाराज और शंभू महाराज और उनके पौत्र बिरजू महाराज ने कथक की विशेषताओं को परिष्कृत किया, ठीक है। उत्तर प्रदेश में कथक नृत्य के जो केंद्र हैं कहाँ? लखनऊ घराना नाम से जाने जाते हैं, ठीक है, याद रखना है, ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है।
प्रमुख नृत्य कलाकार कौन है कथक से संबंधित? तो ये हैं ठाकुर प्रसाद, गोपी कृष्ण चौबे, तारा देवी, अलकनंदा, सितारा देवी, सुखदेव प्रसाद, शंभू महाराज, दुर्गा महाराज, बिरजू महाराज, कालका महाराज और लच्छू महाराज। ठीक है, तो यहाँ से समझ में आ गया होगा। चलिए अब देखते हैं उत्तर प्रदेश के लोक नृत्य में क्या-क्या आता है। ठीक है, शास्त्रीय नृत्य एक है केवल अपने उत्तर प्रदेश का, कथक तो हमने उसके बारे में बता दिया। अब पढ़ते हैं हम उत्तर प्रदेश के लोक नृत्य। तो पहला आता है ब्रज क्षेत्र के लोक नृत्य, तो उसमें है रास नृत्य, झूला नृत्य। तो रास नृत्य क्या है? ये रासलीला के मैदान में होता है, मतलब रासलीला के दौरान में होता है। झूला नृत्य जो है ये श्रावण मास में होता है। आगे घड़ा नृत्य है, तो ये एक घड़ा का नृत्य होता है जिसमें बैलगाड़ी अथवा रथ के पहिए पर कई बड़े रखे जाते हैं, कई घड़े रखे जाते हैं, घड़े हैं ये, ठीक है, कई घड़े रखे जाते हैं तथा फिर उस पे सिर पर, उसे सिर पर रखकर नृत्य किए जाते हैं। ठीक है, फिर आता है चरकुला नृत्य, जिसमें 108 दीपकों का 120 चरकुला महिलाओं द्वारा सिर पर रखकर नृत्य होता है। फिर मयूर नृत्य है, इस नृत्य में नर्तक जो है मोर पंख के वस्त्र धारण करते हैं। ठीक है, ये हो गया ब्रज क्षेत्र का। आगे है बुंदेलखंड क्षेत्र का लोक नृत्य। पहला है धुरिया नृत्य। यह नृत्य जो है ये कुम्हार जाति के लोगों के द्वारा स्त्री वेश धारण करके किया जाता है। ठीक है, फिर है कानरा नृत्य। यह नृत्य जो है धोबी समाज के द्वारा विवाह उत्सव में होता है। पाई नृत्य, यह नृत्य जो है महिलाओं द्वारा बसंतोत्सव तथा श्री कृष्ण जन्माष्टमी के अवसर पर मयूर की भांति किया जाता है और इसे मयूर नृत्य भी कहा जाता है। ख्याल नृत्य जो है यह नृत्य पुत्र के जन्मोत्सव पर सिर पर बांध, सिर पर बांस और रंगीन कागज से बना मंदिर रखकर किया जाता है। फिर है शौरा या फिर सहरा, यह किसानों द्वारा फसल कटाई के समय में किया जाता है। आगे कार्तिक नृत्य, यह नृत्य जो है अक्टूबर नवंबर महीने में नती द्वारा श्री कृष्ण तथा गोपी बनकर किया जाता है। फिर है देवी नृत्य, यह नृत्य में एक नर्तक देवी का रूप धारण करता है व शेष नृत्यकार उसके सामने नृत्य करते हैं। ठीक है, फिर है दीप नृत्य, यह नृत्य जो है अहीरों द्वारा प्रज्वलित दीपों से भरी थाली व परात पर सिर रखकर किया जाता है। ठीक है, आगे अब आता है पूर्वांचल के लोक नृत्य, तो इसमें धोबिया नृत्य है, कठघोड़वा है, धीवर नृत्य है, ये सब ना याद करिए। ठीक है, जो इम्पोर्टेंट थे हमने बता दिए हैं। धोबिया हो गया, कठघोड़वा हो गया, धीवर हो गया, ये सब पूर्वांचल के हैं। आगे आता है अवध क्षेत्र का लोक नृत्य, तो ये है जोगनी और कलाबाजी। ठीक है, ये दोनों कहाँ के हैं? अवध के हैं। आगे अब मिर्जापुर और सोनभद्र के देख लेते हैं। तो देखिए मिर्जापुर सोनभद्र में कौन कौन से? कर्मा, ठांडिया, चौलर, ढरकी हरी नृत्य, ये सब जो हैं कहाँ? सोनभद्र में होते हैं, ठीक है। आगे चलते हैं। अब देखिए यहाँ से पूछा जाता है उत्तर प्रदेश की नाट्य कला। तो देखिए नाट्य कला जो है दो प्रकार की है, शास्त्रीय नाट्य कला, लोक नाट्य कला, ठीक है। पहला पॉइंट है वाराणसी के भारतेंदु हरिश्चंद्र को आधुनिक शास्त्रीय हिंदी रंगमंच का जनक कहते हैं। तो आधुनिक शास्त्रीय हिंदी रंगमंच का जनक किसको कहते हैं? वाराणसी के भारतेंदु हरिश्चंद्र को। आगे चलते हैं, पूछा जाएगा उत्तर प्रदेश के भारतेंदु हरिश्चंद्र, बालकृष्ण भट्ट, देवकी नंदन खत्री, देवकी नंदन त्रिपाठी, गोपाल दास, शीतला प्रसाद, माधव शुक्ल, राधा कृष्ण दास को हिंदी नाटक का प्रजापति कहता है, ठीक है। 1843 में अवध के नवाब वाजिद अली शाह द्वारा लिखित है किस्सा राधा कन्हैया और नवाब के संरक्षण में सैयद आगा हसन लखनवी द्वारा लिखित इंद्र सभा मंचन का उल्लेख मिलता है, ठीक है। केवल समझते जाइए इधर से पॉइंट में, ठीक है। नहुस विशुद्ध नाटक रीति से लिखा गया पहला नाटक है। इस नाटक के जो है लेखक भारतेंदु के पिता गोपाल चंद जो कि गिरधर थे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं तो यहाँ से आधुनिक विधि द्वारा मंचित किया गया प्रथम नाटक कौन सा है? जानकी मंगल है। इसके लेखक शीतल प्रसाद त्रिपाठी हैं। राज्य के प्रमुख शास्त्रीय नाट्यकर्मी देख लीजिए। देखिए कला है उत्तर प्रदेश की, कहीं से भी पूछा जा सकता है, ठीक है, कहीं से भी पूछा जा सकता है, हो सक और फिर देखिए कला है तो कले से, कला से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। फिर आपको लगता है कि ये तो आउट ऑफ सिलेबस है, आउट ऑफ सिलेबस नहीं है, ये आपके यूपी से ही पूछा जा रहा है, कला से ही रिलेटेड है। लेकिन आपने केवल क्या किया, केवल आगरा का ताजमहल पढ़ लिया, कुछ कलाकार पढ़ लिए, केवल उतना ही कला नहीं है। जब आप पूरा संपूर्ण सांस्कृतिक और कला पढ़ेंगे तभी वो कंप्लीट माना जाता है, ठीक है। लोक कला, नाट्य कला सब कुछ पढ़ेंगे तब आपको लगेगा कि हाँ कंप्लीट है। केवल आगरा का ताजमहल पढ़ लेने से कला कंप्लीट नहीं हो जाती, ठीक है। वहाँ के लोकगीत, वहाँ के नृत्य, वहाँ के उत्सव, सब कुछ आपको समझ में आने चाहिए, ठीक है। चलिए आगे, मोहन राकेश जो हैं ये सूर्य मोहन कुलश्रेष्ठ लखनऊ, कुलश्रेष्ठ लखनऊ, विनोद रस्तोगी, मुंशी इतावली लाल, अशोक रस्तोगी, श्रीमती गिरीश रस्तोगी, अशोक भौमिक, विमल रैना, वीरेंद्र शर्मा, विपिन टंडन, रामचंद्र गुप्त, डॉक्टर सचिन तिवारी, डॉक्टर अनुपम आनंद, राजेंद्र शर्मा आदि ये सब यहाँ से संबंधित हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ से हमें कुछ नहीं पढ़ना है, केवल इतना याद रखिए कि हाँ ये लोग हैं यहाँ पे, ठीक है। उत्तर प्रदेश के लोक नाट्य जो हैं यहाँ से समझना है कौन कौन से हैं। पहला रामलीला, तो रामलीला तो आप सभी जानते हैं, ठीक है, कुछ नहीं याद करना है यहाँ से, बस इतना याद रखिए इलाहाबाद प्रयागराज की रामलीला जो है अपनी विशिष्ट शैली के लिए प्रसिद्ध है। आगे दूसरा याद रखिए रासलीला, ये कृष्ण जन्माष्टमी में होता है, इतना याद रखिए। नौटंकी जो है ये भी अपने यहाँ की लोकनाट्य कला है, ठीक है, उत्तर प्रदेश की, इतना याद रखिए। आगे फिर आएगा राहुला लोकनाट्य, ये कहाँ का है? बुंदेलखंड का है। फिर आएगा कठपुतली, तो ये भी अपने उत्तर प्रदेश राज्य में कठपुतली चलता है, ठीक है, याद रखना है ये सभी जहाँ के हैं। अब यहाँ से आता है उत्तर प्रदेश के मेले। देखिए हम सारे पॉइंट लेकर चल रहे हैं, कहीं से भी कोई क्वेश्चन आ जाए आप पीछे ना रहें, ठीक है। हमारे बच्चे जो हैं डेली पढ़ते हैं वो पीछे ना रहें, कोशिश यही रहती है। चलिए यहाँ से पूछा जाता है कि उत्तर प्रदेश में प्रतिवर्ष कितने मेले लगते हैं? 2250 मेलों का आयोजन होता है। राज्य में सबसे ज़्यादा मेला कहाँ लगता है? मथुरा में छियासी, कानपुर में फिर 80, हमीरपुर में उन्यासी, झांसी। केवल इतना याद रखना है मथुरा में सबसे ज़्यादा लगता है। सबसे कम कहाँ लगता है? पीलीभीत में। आगे अब ये उत्सव बहुत पूछे जाते हैं पेपर में, आपके पेपर में भी हो सकता है ये पूछे जाएं। तो ताज महोत्सव कहाँ मनाया जाएगा? सभी को पता है, आगरा में। लखनऊ कहाँ मनाया जाएगा? तो ये लखनऊ में ही मनाया जाएगा। कंपिल बहुत पूछा जाता है, ये फर्रुखाबाद में, ठीक है। आगे बहुत फास्ट वे में करवा रहे हैं, ठीक है, जिससे कि सब कुछ कवर हो जाए और कहीं से कुछ छूटे भी नहीं, ठीक है। चलिए समझ में तो आ रहा है ना सभी को, कहीं कोई कंफ्यूजन तो नहीं हो रही है? बताइए थोड़ा सा। हम्म चलिए, और देखिए लाइक वाइक करते रहा करिए अगर पसंद आ रहा हो तो, ठीक है। और एक छोटा सा बाद में कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि क्लास कैसी लगी आप लोगों को, ठीक है। चलिए शाबाश, चलिए चलिए आगे चलते हैं। तो देखिए क्या बोला हमने कि वाराणसी उत्सव कहाँ मनता है? वाराणसी में ही मनेगा। सुलहकुल बहुत पूछा जाता है, ये आगरा में। त्रिवेणी महोत्सव कहाँ मनता है? ये प्रयागराज में। सरधना महोत्सव कहाँ लगता है? तो याद रखना है ये मेरठ में लगता है। कजरी अभी हम पढ़ चुके हैं मिर्ज़ापुर में। आगे झांसी, तो झांसी में ही लगेगा। सैफई, तो ये याद रखना है इटावा में लगता है। गंगा महोत्सव जो है ये कहाँ बनता है? ये वाराणसी में, ठीक है। एक सेकेंड, हम्म, चलिए चलिए लठमार जो है ये बरसाना मथुरा में होता है, ठीक है। आगे कबीर उत्सव कहाँ मनता है? तो ये याद रखना है ये मगहर में मनता है, ठीक है।
आगे, यमुना महोत्सव तो ये मथुरा में, बिठूर गंगा महोत्सव तो ये कानपुर के बिठूर में, कन्नौज जो है तो ये कन्नौज में, ठीक है। केवल इतना याद रखना है कहाँ का कहाँ है। सोन महोत्सव कहाँ मनता है? सोनभद्र जिले में। वाटर स्पोर्ट्स फेस्टिवल जो है ये पूछा जा सकता है क्योंकि इसका थोड़ा अलग नाम है, पता भी नहीं चलता कि ये कहाँ लगता होगा, तो ये इलाहाबाद में, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। अब यहाँ से चलचित्र फिल्म के बारे में देख लीजिए। फिल्म में भी देखिए, फिल्म में भी कलाकार होते हैं, कोई आर्टिस्ट होता है, कोई मेकअप वगैरह करता है, मतलब काफ़ी चीज़ें होती हैं। देखिए जहाँ भी देखेंगे हर चीज़ में एक कला है। आप हमसे पढ़ रहे हैं, आपके अंदर भी एक कला है कि आपको हमसे समझ में आता है, ठीक है। जहाँ भी देखेंगे हर चीज़ में एक कला है। अगर आप चल रहे हैं, धीमे चल रहे हैं, तो आपकी कला है कि आप धीमे धीमे चलते हैं, तेज़ नहीं चल पाते हैं, ठीक है। हाँ, अगर आप बोल रहे हैं तो ये भी आपकी कला है कि आप तेज़ बोल पाते हैं, फास्ट वे में बोल पाते हैं कि नहीं बोल पाते हैं। मतलब जीवन में कुछ भी आप कर रहे हैं तो हर चीज़ में कला है। आप कुछ सोच पा रहे हैं तो वो भी एक कला है, ठीक है। तो देखिए अब फिल्म में देखते हैं, चलचित्र में देखते हैं कि यहाँ पे कौन सी कला छुपी हुई है, ठीक है, देखते हैं। भारत के फिल्म उद्योग हिंदी में दर्शकों एवं कलाकारों दोनों ही दृष्टि से उत्तर प्रदेश का महत्वपूर्ण स्थान है। बॉलीवुड के हिंद फिल्मों, हिंदी फिल्मों का सबसे बड़ा बाजार जो है क्या है? उत्तर प्रदेश है, ठीक है। यहाँ से क्वेश्चन मिला, बॉलीवुड के हिंदी फिल्मों का सबसे बड़ा बाजार कौन सा है? उत्तर प्रदेश है। फिल्म उद्योग के अनेकों जाने माने कलाकार नौशाद, मजरूह सुल्तानपुरी, ये सब दिए हुए हैं, नरगिस वगैरह ये सब दी हुई हैं, देख लीजिए ये सब कहाँ के हैं? उत्तर प्रदेश के ही हैं, पूछे जा सकते हैं, ठीक है। जावेद अख्तर हो गया, शबाना आजमी, कैफी आजमी, शकील बदायूनी, नीरज अंजान, इंदीवर, मासूम रजा, अमिताभ बच्चन, ये पूछे जा सकते हैं। नरगिस दत्त भी पूछी जा सकती हैं, राज बब्बर, ये सब कहाँ के हैं? अपने उत्तर प्रदेश के ही निवासी हैं, ठीक है। हम्म, इनको तो भूल ही नहीं सकते हैं आप लोग, है ना। हाँ, एकदम कलाकार टाइप के हैं आप लोग भी। चलिए तो देखिए ये पूछा जाता है, बहुत भयंकर तरीके से पूछा जाता है कि भारत की पहली बोलती फिल्म कौन है? आलम आरा। कब बनती? 1931 में। निर्देशक कौन थे? वीपी मिश्र थे, जो कि कहाँ के रहने वाले थे? देवरिया के। ये लाइन बिल्कुल से रटी होनी चाहिए आप लोगों को, बिल्कुल से दिमाग में सेट होनी चाहिए, ठीक है। चलिए, प्रदेश के लोक भाषाओं यथा ब्रज, बोली, ये सब सर्वाधिक फिल्मों का निर्माण होता है। किससे किससे? ब्रज से, भोजपुरी से, बुंदेली, इन तीनों भाषाओं से अपने उत्तर प्रदेश की बनती हैं मूवियाँ वगैरह, ठीक है। चलिए, पूछा जाएगा आपको कि 10 सितंबर 1975 को उत्तर प्रदेश चलचित्र निगम की स्थापना होती है। कब? 1975 में। बाकी कुछ नहीं पढ़ना। आगे यहाँ से ये पढ़िए, नोएडा जो है ये छोटी फिल्म सिटी मानी जाती है, ठीक है, याद रखना है। फिर इसके बाद ये सब कुछ नहीं पढ़िए, यहाँ से भी कुछ नहीं पढ़ना है। चलिए यहाँ से अब देखिए, यहाँ से पूछा जाएगा आपसे, कला उत्सव मेले पर्व से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य कौन से हैं, तो याद रखना है। प्रदेश में संस्कृति विभाग की स्थापना की गई कब? उन्नीस सौ सत्तावन में। यहाँ से इंपॉर्टेंट है, सारे पढ़िएगा। संस्कृति विभाग की स्थापना उन्नीस सौ सत्तावन में। प्रदेश के प्रमुख सांस्कृतिक क्षेत्र कौन से हैं? ब्रज, अवध, बुंदेलखंड, रोहिलखंड, भोजपुरी, ये सब है, ठीक है। फिर बोल रहा है प्रदेश में स्थापना, सॉरी, स्थापत्य कला के प्राचीनतम मतलब मौर्यकालीन नमूने प्राप्त होते हैं कहाँ से? सारनाथ, कौशाम्बी, कुशीनगर से, ठीक है, याद रखना है। आगे, मंदिर निर्माण कला का विकास कहाँ से मिला है? गुप्त काल से। गुप्तकालीन मंदिरों के साक्ष्य कहाँ से मिलते हैं? देवगढ़ झांसी, भीतरगांव कानपुर, भीतरी गाजीपुर से। मध्यकाल में स्थापत्य कला की दो शैलियां कौन सी हैं? शर्की और मुगल, जो कि आगरा शैली है। शर्की शैली का सर्वोत्कृष्ट नमूना कौन सा है? अटाला मस्जिद जौनपुर की। फिर है मुगल शैली का सर्वोत्कृष्ट नमूना, ये ताजमहल है, ठीक है। समझ में तो आ रहा है ना, कहीं कोई कंफ्यूजन तो नहीं हो रही है, बताइए। शाबाश। देखिए क्लास अच्छी लग रही हो तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है आधुनिक स्थापत्य की जो प्रमुख शैली है वो कौन सी है? लखनऊ शैली है। लखनऊ शैली का विशुद्ध नमूना कौन सा है? तो ये बड़े इमामबाड़े का हाल है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। तो देखिए यहाँ से हमने यूपी में जो कला थी, जितने भी क्वेश्चन बन सकते थे वो हमने करवा दिए हैं, ठीक है। अब जो कलाकार हैं, मेन मेन कलाकार हैं, वो हम आपको एग्जाम के ही टाइम पे करवाएंगे, ठीक है, क्योंकि अभी पढ़ा देंगे तो आप भूल जाएंगे, सब आपका गुड़ गोबर हो जाएगा, इसलिए लास्ट में एग्जाम के ही टाइम पे करवाएंगे, ठीक है। तो यूपी में जो कला, लोक, लोक कला है, नाट्य कला है, जितनी भी कलाएं हैं हमने देखिए सब कुछ कर, कंप्लीट करवा दिया है, ठीक है। हर चीज़ को पॉइंट वाइज में समझा दिया है। और देखिए इसकी पीडीएफ जो है हम आपको नीचे टेलीग्राम लिंक डली हुई है, आप वहाँ से ऐड हो जाइए, वहाँ पर हम आपको डाल देंगे, ठीक है। एक दो दिन में हम आपको वहाँ पर सेंड कर देंगे, ठीक है। और देखिए क्लास अगर अच्छी लग रही हो तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ठीक है, अगर पसंद आ रहा हो तो, कोई ज़बरदस्ती नहीं है, ठीक है। और देखिए चलिए फिर हम कल से वही अपना रूटीन प्रैक्टिस सेट बिल्कुल से धुआंधार तरीके से चलाएंगे, ठीक है। हाँ चलिए चलिए तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।